देश भर में लॉकडाउन का तीसरा चरण शुरू हो चुका है। ऐसे में केंद्र सरकार ने शराब दुकानों पर लगी पाबंदियां हटा दी हैं। वहीं अब केजरीवाल सरकार ने शराब पर Special Corona Fee नामक नया टैक्स लगा दिया है। ऐसे में मंगलवार को राजधानी में शराब और महंगी हो जाएगी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अब दिल्ली सरकार राजधानी में एमआरपी पर 70% टैक्स वसूलेगी। गौरतलब है कि इससे पहले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लोगों को संबोधित किया और उनसे मास्क पहनने, सामाजिक दूरी का पालन करने और हाथों को साफ रखने की भी अपील की। साथ ही उन्होंने कई क्षेत्रों में भीड़ जुटाने पर नाराजगी भी जताई थी। सीएम ने कहा, ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि आज राजधानी में दुकानों पर भीड़ देखी गई। यदि हमें पता चलता है कि किसी क्षेत्र में सामाजिक दूरी का पालन नहीं किया जा रहा है तो हम उस क्षेत्र को सील करना होगा। साथ ही वहां पर दी गई छूट भी वापस ले ली जाएगी। उन्होंने कहा कि दुकान मालिकों को ये जिम्मेदारी लेनी होगी, यदि किसी दुकान के बाहर सामाजिक दूरी के नियमों का उल्लंघन होता है तो दुकान बंद करा दी जाए। इस दौरान मुख्यमंत्री केजरीवाल ने बताया कि दिल्ली सरकार द्वारा लॉकडाउन के दौरान दिल्ली के ड्राइवरों की सहायता के लिए पीएसवी बेच धारकों को पाँच हजार रुपये की सहायता देगी। साथ ही उन्होंने कहा कि हमें इस बात की जानकारी मिली है कि हजारों ई रिक्शा चालकों के पास पीएसवी बैच उपलब्ध नहीं है। ऐसे में हम सभी ई रिक्शा मालिकों को भी पाँच हजार रुपये की सहायता राशि देंगे। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.